नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं, अभी हाल ही में एमपीएससी ने ग्रुप सी के विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए एक नोटिफिकेशन जारी किया है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करने वाले हैं कि एमपीएससी ग्रुप सी का Selection Process क्या रहेगा, एमपीएससी ग्रुप सी का Exam Pattern क्या होगा, एमपीएससी ग्रुप सी का जो Syllabus है वो क्या रहेगा, एमपीएससी ग्रुप सी की Salary क्या होगी, और भी बहुत सारी बातें जो कि MPSC group C online application form 2022 के बारे में आपको जानना जरूरी है, वो सारी बातें इस वीडियो के माध्यम से हम क्लियर करने वाले हैं। अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके सारी जानकारी देख सकते हो। इसके अलावा आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने डाउट क्लियर कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की जानकारी को। आज की जानकारी वो किस चीज़ के बारे में है? आज की जानकारी वो एमपीएससी ग्रुप सी वैकेंसी 2022 का नोटिफिकेशन वो अभी आप हाल ही में जारी किया गया है। महाराष्ट्र लोक सेवा आयोग यानी एमपीएससी ने महाराष्ट्र ग्रुप सी के विभिन्न रिक्त पदों की भर्ती के लिए एक अधिसूचना जारी की है। इस अधिसूचना के अनुसार एमपीएससी ने industry inspector, deputy inspector, technical assistant, tax assistant, clerk typist in Marathi, clerk typist in English के 900 पदों पर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य और इच्छुक उम्मीदवार 22 दिसंबर 2021 से 11 जनवरी 2022 तक आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से एमपीएससी ग्रुप सी भर्ती 2022 के लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ हम MPSC group C vacancy online form 2022 के अन्य विवरण जैसे कि इसके लिए आयु सीमा क्या होगी, इसकी शैक्षणिक योग्यता क्या रहेगी, Selection Process क्या होगा, आवेदन शुल्क क्या रहेगा, इसका Exam Pattern क्या होगा और इसका Syllabus क्या रहेगा आदि के बारे में विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। तो चलिए सबसे पहले पर बात करते हैं MPSC group C vacancy detail के बारे में। अगर बात करें MPSC group C vacancy detail के बारे में तो इंडस्ट्री इंस्पेक्टर की टोटल अगर बात करें 103 पोस्ट है, डिप्टी इंस्पेक्टर की 114 पोस्ट है, टेक्निकल असिस्टेंट की 14 पोस्ट है, टैक्स असिस्टेंट की 117 पोस्ट है और क्लर्क टाइपिस्ट मराठी की अगर बात करें तो चार सौ तिहत्तर पोस्ट है, क्लर्क टाइपिस्ट इंग्लिश की अगर बात करें तो 79 पोस्ट है। टोटल पोस्ट की अगर बात करें तो 900 पदों के लिए क्या आपसे ऑनलाइन आवेदन है वो आमंत्रित किए गए हैं। अब बात करते हैं कि इन पदों के लिए आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए, यानी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होना चाहिए आपका। तो बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो इंडस्ट्री इंस्पेक्टर की अगर बात करें तो इंजीनियरिंग में डिग्री होनी चाहिए या फिर प्रौद्योगिकी में विज्ञान प्रौद्योगिकी में आपका डिप्लोमा या फिर डिग्री होनी जरूरी है। इसके अलावा अगर बात करें डिप्टी इंस्पेक्टर की तो किसी भी विषय में किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपकी ग्रेजुएशन डिग्री है वो कंप्लीट होनी चाहिए। टेक्निकल असिस्टेंट की अगर बात करें तो एमपीएससी टेक्निकल असिस्टेंट की भर्ती के लिए उम्मीदवार को किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से डिग्री यानी ग्रेजुएशन कंप्लीट किया हुआ होना चाहिए। अगर बात करें एमपीएससी टैक्स असिस्टेंट के बारे में तो टैक्स असिस्टेंट के बारे में अगर बात करें तो ग्रेजुएशन होनी चाहिए और साथ में आपकी मराठी टाइपिंग है वो 30 वर्ड पर मिनट के हिसाब से होनी चाहिए और आपकी इंग्लिश में 40 वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपकी जो टाइपिंग है वो होनी चाहिए। Clerk Typist Marathi की अगर बात करें तो आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी विषय में और आपके साथ में टाइपिंग की स्पीड है वो 30 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। अगर बात करें Clerk Typist इंग्लिश की तो आपकी किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन होना चाहिए और साथ में इंग्लिश में अगर बात करें तो आपकी टाइपिंग स्पीड है वो 40 वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपकी होनी चाहिए। तो ये तो हो गया आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यानी एजुकेशन क्वालिफिकेशन। अब बात करते हैं एज लिमिट के बारे में। एज लिमिट के बारे में अगर बात करें तो वैसे तो अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग है वो आपकी एज रखी गई है। तो मिनिमम एज आपकी 18 वर्ष होनी चाहिए कम से कम और मैक्सिमम एज आपकी 38 वर्ष हो सकती है। इसके अलावा जो आपको आयु में छूट दी जाएगी, जो कि सरकारी नौकरी में आपको जिस हिसाब से आयु में छूट दी जाती है वो छूट आपको यहाँ पे भी दी जाएगी। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में। तो MPSC group C online application form भरने की स्टार्टिंग डेट क्या है, तो 22 दिसंबर 2021 से आपके फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे। अगर बात करें MPSC group C online application form भरने की लास्ट डेट के बारे में तो 11 जनवरी 2022 तक आप अपना फॉर्म भर के जमा करवा सकते हो। इसके अलावा आपकी बात करते हैं MPSC group C pre exam date के बारे में, तो प्री एग्जाम डेट आपकी 3 अप्रैल 2022 को आपका प्री एग्जाम कंडक्ट किया जाएगा। अगर बात करें MPSC group C mains exam date के बारे में तो मेंस एग्जाम डेट की आपकी 6 अगस्त 2022 से आपके जो मेंस एग्जाम है वो कंडक्ट होने शुरू कर दिए जाएंगे। यानी अलग अलग पोस्ट के लिए क्या है, अलग अलग डेट को पेपर आपका कंडक्ट किया जाएगा। अब बात करते हैं एप्लीकेशन फीस के बारे में। एप्लीकेशन फीस के बारे में अगर बात करें तो ओपन कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए तीन सौ चौरानवे रुपये फीस रखी गई है और रिजर्व कैटेगरी के उम्मीदवारों के लिए दो सौ चौरानवे रुपये फीस लगेगी। इसके अलावा अगर बात करें कि आपकी फ़ीस का भुगतान आपको ऑनलाइन माध्यम से करना होगा, जैसे कि डेबिट कार्ड हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से भी आप अपनी फीस का भुगतान कर सकते हो। अब बात करते हैं MPSC group C selection process के बारे में। Selection Process क्या रहने वाला है इसमें, तो इसमें आएगा आपका प्री एग्जाम, मेंस एग्जाम, इसके बाद इंटरव्यू है कुछ एक पोस्ट में, या फिर स्किल टेस्ट होगा या फिर आपका ट्रेड टेस्ट रहेगा। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो इन चार चरणों से गुजरने के बाद आपको फाइनल सिलेक्शन है वो दिया जाएगा। चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसमें कि MPSC group C pre exam pattern दो हज़ार बाईस के बारे में। तो MPSC group C pre exam pattern 2022 में आपसे क्या कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन कितने नंबर के पूछे जाएंगे, तो ऑब्जेक्टिव टाइप आपका टेस्ट रहेगा, मीडियम आपका इंग्लिश और मराठी दोनों लैंग्वेज में रहेगा। इसके अलावा इसमें कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जनरल अवेयरनेस से संबंधित आपके सौ क्वेश्चन है वो सौ नंबर के पूछे जाएंगे। तो प्रारंभिक परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न होंगे, सामान्य ज्ञान के सौ अंकों के लिए सौ प्रश्न पूछे जाएंगे। परीक्षा की समय अवधि वो साठ मिनट की रहेगी, नहीं आपको 100 क्वेश्चन है वो 60 मिनट में आपको सोल्व करने होंगे। चलिए बात करते हैं, जब आप प्री एग्जाम क्लियर कर लोगे तो आपको मेंस एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा। तो MPSC group C mains exam pattern 2022 के बारे में बात करते हैं। तो इसमें आपका पेपर फर्स्ट होगा, उसमें आपकी मराठी लैंग्वेज आएगी 60 नंबर की, इंग्लिश लैंग्वेज आएगी 40 नंबर की, तो एक घंटे का पेपर रहेगा। पेपर सेकंड में जनरल नॉलेज के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 100 क्वेश्चन आएंगे, 100 नंबर का आपका पेपर होगा ये। तो इस टोटल एक घंटे का समय दिया जाएगा। तो टोटल दो दो सौ क्वेश्चन का आपका नंबर, दो सौ नंबर का आपका पेपर होगा, दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं इसके अलावा MPSC Tax Assistant का एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा आपका। तो MPSC tax assistant exam pattern 2022 के बारे में अगर बात करें तो इसमें आपकी मराठी आएगी, मराठी लैंग्वेज मराठी में आएगी, इंग्लिश लैंग्वेज इंग्लिश में आएगी, जीके आएगी, न्यूमेरिकल एबिलिटी आएगी और बुक कीपिंग एंड अकाउंटेंसी से संबंधित आपके क्वेश्चन आएंगे। मराठी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपका पेपर रहेगा। टोटल 200 क्वेश्चन होंगे, 400 नंबर का पेपर होगा, दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा, यानी 120 मिनट में आपको 200 क्वेश्चन है वो सोल्व करने। पेपर का लेवल है वो आपका ग्रेजुएशन लेवल का रहने वाला है। अब बात करते हैं कि MPSC Group C का जो प्री एग्जाम का जो Syllabus रहेगा वो क्या रहने वाला है। तो जनरल अवेयरनेस में क्या क्या पूछा जाएगा आपसे, करंट अफेयर, रीजनल, नेशनल और international, international relation and events, society, culture, heritage, arts and literature, politics, physical, social and economic geography of India, social and economic geography, physical and demography demography आ जाएगी। General science, India achievement in science and technology से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में Indian political system, governments and public policy से संबंधित क्वेश्चन आएंगे। इन्वायरमेंटल इश्यू में disaster management and prevention and mitigation strategy से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Socio economics, political and culture history of modern India with special emphasis on Indian national movement से संबंधित क्वेश्चन आएंगे। Economic and social development of India से संबंधित क्वेश्चन आएंगे। तो टोटल इसमें आपके 100 क्वेश्चन आएंगे, 100 नंबर का आपका पेपर रहने वाला है। बात करते हैं MPSC group C mains exam pattern का Syllabus, मेंस एग्जाम का Syllabus क्या रहेगा। तो इसमें मेंटल एबिलिटी का Syllabus आएगा, इसमें DI, calendar, syllogism, problem on cube, statement conclusion, clocks, problem solving, analogy, statement, arguments, coding decoding, decision making, seating arrangement, number series और स्टेटमेंट एजम्पशन से संबंधित आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जनरल नॉलेज का Syllabus क्या क्या आएगा इसमें, basic GK, sports, famous day and date, Indian politics, history, culture, tradition, festival, Indian culture, geography, famous book and author, Indian economy, chemistry, invention invention in the world, zoology, Indian history, basic computer, physics, Indian parliament, environment और बॉटनी से संबंधित आप क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे। बात करते हैं इंग्लिश का Syllabus क्या रहेगा, तो इंग्लिश में आएगा antonym, synonyms, spelling test, sentence completion, idiom and phrase, transformation, para completion, passage completion, sentence arrangement, substitution, spotting error, sentence improvement, active and passive voice, preposition, fill in the blank, Joining sentence, error correction, phrase in bold और अंडरलाइन पार्ट से संबंधित आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर आप इंग्लिश के 50 ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट आपको बिल्कुल फ्री लगाने हैं तो उसका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां से ये प्रैक्टिस सेट आप फ्री लगा सकते हो। मराठी का Syllabus क्या रहेगा तो इसमें आएगा vocabulary, grammar, synonyms, antonyms, fill in the blank, comprehension, idiom and phrase, tenses और ट्रांसफॉर्मेशन सेंटेंस, जो कि आपकी मराठी लैंग्वेज से संबंधित आपकी सारी चीजें इसमें आएगी। मैथमेटिक्स का Syllabus क्या रहेगा तो इसमें आएगा time and work, number system, algebra, geometry, trigonometry, time and distance, profit and loss, ratio proportion, percentage, decimal, LCM and HCF, age calculation, pipe and cisterns, calendar, simple and compound interest, square root, fraction, elementary statistics और मेंसुरेशन और पाइप एंड सिस्टम से संबंधित आपके क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे। अब बात करते हैं इसमें आपकी कुछ फिजिकल एबिलिटी भी आपकी मांगी गई है। तो अगर बात करें मेल कैंडिडेट के लिए तो आपकी हाइट अब एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए और चेस्ट अगर बात करें तो 79 सेंटीमीटर आपकी कम से कम होनी चाहिए और 5 सेंटीमीटर आपको फुलानी है। फीमेल की अगर बात करें तो हाइट आपकी एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए कम से कम और वजन आपका कम से कम 50 किलो वजन आपका होना जरूरी है। अब बात करते हैं जब आपका फिजिकल टेस्ट होगा, होगा उसके बाद आपका ट्रेड टेस्ट होगा, उसके बाद जब आपको फाइनल सिलेक्शन होगा तो आपकी Salary क्या रहेगी। तो MPSC Group C की Salary बात करें तो इंडस्ट्री इंस्पेक्टर की Salary बारे में बात करते हैं तो अड़तीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से आपको Salary मिलेगी। डिप्टी इंस्पेक्टर की बत्तीस हज़ार रुपये से लेकर एक लाख नौ हज़ार छह सौ रुपये तक आपको Salary दी जाएगी पर मंथ के हिसाब से। टेक्निकल असिस्टेंट की उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से लेकर एक लाख तेईस हज़ार रुपये तक आपको Salary दी जाएगी। टैक्स असिस्टेंट की पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर नवासी हज़ार दो सौ रुपये और Clerk Typist Marathi की उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से आपको Salary दी जाएगी। तो बहुत अच्छी जॉब है और बहुत अच्छी Salary, अगर आप योग्यता रखते हो तो आपको फॉर्म है वो जरूर अप्लाई करना चाहिए। तो ये तो थी आपकी छोटी जानकारी जिसके माध्यम से हमने डिस्कस किया कि अभी हाल ही में MPSC Group C की भर्ती का नोटिफिकेशन आपका जारी कर दिया गया है। इसके अलावा हमने डिस्कस किया कि MPSC Industry Inspector का Syllabus क्या रहेगा, MPSC Deputy Inspector का Syllabus क्या रहेगा, एमपीएससी टेक्निकल असिस्टेंट का Syllabus क्या रहेगा, MPSC Tax Assistant का Syllabus क्या रहेगा, MPSC Clerk Typist Marathi का Syllabus क्या रहेगा आदि के बारे में हमने यहाँ पे विस्तृत रूप से चर्चा की। आशा करते हैं हमने आपको जो जानकारी प्रोवाइड करो वो आपको अच्छी लगी और समझ में आई है। अगर जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में आपको एक बेल आइकन दिखा उसको प्रेस कर लेना ताकि जब भी कोई नई जानकारी डाली जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या जानकारी ज्वाइन कर सको। तो आज की इस जानकारी में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।